हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियो पर बताया था कि आप किस प्रकार से फ्री वाले mpeg2 setup box का जो moderbord है उसका Logo आप दूसरे moderbord पर किस प्रकार से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। मतलब कि दोस्तों, अगर आप चाहें इसका जो डाटा है पूरा का पूरा Logo सहित अगर आप चाहें दूसरे किसी भी moderbord पर ट्रांसफ़र करना तो बिना किसी कंप्यूटर के किस प्रकार से कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसमें से कुछ कमेंट आया हुआ था कि हमें बिल्कुल भी समझ नहीं आया कि हमें प्रोसेस जो है किस प्रकार से करना है। जो केबल है, जो डाटा वाला, जो जो data transfer का केबल है उसे दोस्तों हमें किस प्रकार से लगाना है, कहाँ लगाना है। और कुछ लोगों का कमेंट दोस्तों ये भी था कि अगर जब हम ये जो डाटा ट्रांसफ़र करते हैं, अगर इस बीच लाइट चली जाए तो क्या होगा, क्या हमारा moderbord ख़राब हो जाएगा। तो आज दोस्तों मैं आपको इस वीडियो पर यही सब कुछ जानकारी देने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं कि हमारा डाटा ट्रांसफ़र कैसे होता है। तो इस mpeg2 moderbord पर आप देख सकते हैं, ये जो पीछे साइड आपको चार पिन दिखता है, इसी का उपयोग करके हम एक moderbord का डाटा दूसरे moderbord पर ट्रांसफ़र करते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको ये सबसे पहले आपको बता देता हूँ, ये जो पिन है इसमें दो पिन आपका जो किनारे वाले हैं, एक ग्राउंड का, इधर से एक वीसीसी का है। और दोस्तों जो बीच वाला आपका पिन है यह डाटा के लिए है, जिससे कि आप डाटा ट्रांसफ़र करते हैं। अब इसके बाद यह जो जैक है फोर पिन का, आपको यहाँ कैसे लगाना है, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। तो जैसे कि दोस्तों ये जो पिन है ये ग्राउंड का है और इधर वाला पिन जो है ये वीसीसी का है। तो आपको सबसे पहले इस प्रकार का एक केबल लेना होगा और इस केबल में दोस्तों आपको थोड़ा सा फेरबदल करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो wire है ब्लैक यहाँ, ब्लैक यहाँ। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ऑरेंज यहाँ है, ऑरेंज भी यहाँ आपको मिलेगा, रेड यहाँ है तो दोस्तों रेड भी आपको यहाँ मिलेगा। और जो ब्राउन वाला wire है आपको दोस्तों ये सेकंड नंबर में मिल रहा है। तो आपको दोस्तों इसमें थोड़ा सा आपको फेरबदल करना है। और दोस्तों फेरबदल क्या करना है, आप किसी भी एक साइड से, इधर से या फिर दोस्तों इधर से, यह जो बीच में आप देख सकते हैं दोस्तों दोनों wire हैं, आपको यहाँ से निकाल कर आपस में आपको change कर देना है। तो दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ कि आप किस प्रकार से change करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको change करके भी दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम इसे, ये जो लॉक लगा रहता है इसे दोस्तों थोड़ा सा दबाएंगे।
इस प्रकार से हमारा ये जो वायर है बाहर आ जाएगा। अब दोस्तों ये जो रेड वाला वायर आपका यहाँ लगा हुआ था, अब आपको यहाँ लगा देना है। और दोस्तों जो भूरा वाला वायर आपका यहाँ लगा हुआ था, आपको यहाँ लगा देना है। तो दोस्तों मैं इसे चेंज कर देता हूँ। तो आपको इसे चेंज करके यहाँ लगा देना है और इसे दोस्तों आपको चेंज करके इस प्रकार से यहाँ लगा देना है। केवल आपको इतना ही करना है। आप देख सकते हैं कि हमारा जो बीच वाला वायर जो है आपस में चेंज हो चुका है, बदल चुका है। किसी भी एक, किसी भी एक साइड से आप इसे चेंज कर सकते हैं। बाकी दोनों वायर दोस्तों आप किनारे वाले सेम रखिएगा। तो दोस्तों आपकी समझ में यह आ गया होगा। अब दोस्तों रही बात की हम डाटा ट्रांसफ़र कैसे करते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा कंप्लीट अच्छे से देखिएगा, क्योंकि फिर दोस्तों आप बोलते हैं कि ये वीडियो फेक है। तो जैसे कि यह moderbord जो है मैंने लगाया हुआ है, जिसका हमें डाटा इस पर ट्रांसफ़र करना है। ये बिल्कुल नया moderbord है, जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो पर दिखाया था। इस पर जो Logo है, जब हम इसे ऑन करते हैं डी वी बी का Logo आता है। और हम ट्रांसफ़र, जो डाटा ट्रांसफ़र कैसे करते हैं, तो सबसे पहले दोस्तों हम इसे ऑन कर लेते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये सेटअप बॉक्स हमारा ऑन हो चुका है, कोनिक का Logo भी आ रहा है। और अब दोस्तों हम चाहते हैं कि कोनिक का Logo, इसका जो भी प्रोग्राम है, जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस moderbord पर आपका जो पहले स्टार स्पोर्ट फर्स्ट चलता था, पाँच नंबर पर फीड है। दोस्तों इसका पूरा का पूरा डाटा जो है आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आप कैसे करेंगे, अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले मेनू बटन प्रेस करना है। इसके बाद आपको जाना होगा सिस्टम सेटअप पर। इसके बाद दोस्तों आपको ओके करना है। इसके बाद आपको जाना है सॉफ्टवेयर अपग्रेड पर। इसके बाद आपको यहाँ अप, अपग्रेड टाइप में आ जाना है। आप अगर Logo बस चेंज करना चाहें तो दोस्तों यहाँ आप Logo कर दीजिए। अगर आप पूरा का पूरा डाटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ ऑल कर दीजिए। अब दोस्तों आपको यहाँ इस पार्ट आप, आपको यहाँ स्टार्ट में आ जाना है। अब आपको क्या करना है तो देखिएगा, जिस moderbord का जो दोस्तों डाटा है आपको ट्रांसफ़र करना है तो आपको सबसे पहले इसे लगा देना है। ये जो ब्लैक वायर है मैं दोस्तों इसके नेगेटिव तरफ लगाऊंगा। तो आप देखिएगा, गौर से देखिएगा। ये देखिए दोस्तों मैंने इसे लगा दिया है। आपको ऐसे ही लगा देना है। और अब आपको क्या करना है, अभी आपको इसे दूसरे moderbord पर नहीं लगाना है जिस पर आपको डाटा ट्रांसफ़र करना है। अब आपको क्या करना है, अब आपको सबसे पहले रिमोट का जो ओके बटन है प्रेस कर देना है। स्टार्ट में जाने के बाद यहाँ दोस्तों आपको जाने के बाद ओके बटन प्रेस कर देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार का आपका चेकिंग सीरियल पोर्ट आपका लिखा हुआ आएगा। अब आपको क्या करना है, इसी पोजीशन में आपको यह जो wire है आपको यहाँ ध्यान से जिधर ग्राउंड है आपको ग्राउंड ही लगा देना है। आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने इसे लगाया हुआ है और आप देख सकते हैं कि हमारा जो डाटा है तो ट्रांसफ़र होना शुरू हो चुका है। आप देख सकते हैं कि connection पहले आउट बता रहा था, लेकिन दोस्तों जैसे ही हमने इस wire को लगाया हुआ है तो आप देख सकते हैं कि हमारा डाटा जो है तो ट्रांसफ़र हो रहा है। दोस्तों बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, आप इसे कर सकते हैं। और जैसे दोस्तों अब आपका हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगा, आपका यहाँ डाटा जो है सक्सेसफुल बताने लगेगा। तो दोस्तों यह प्रक्रिया बहुत ही आसान है, इसे आप सिंपल तरीके से कर सकते हैं बिना किसी कंप्यूटर के। और दोस्तों बात रही कि Light गोल होने पर क्या होगा, तो दोस्तों मैं इसका पावर कट कर देता हूँ और फिर दोस्तों आपको दिखाता हूँ कि क्या हमारा moderbord ख़राब हुआ। तो दोस्तों मैं इसे ऑन कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा moderbord अभी सही है। और एक बार फिर से मैं आपको वही प्रक्रिया करके दिखाता हूँ। तो आपको सबसे पहले मेनू बटन प्रेस करना है, आपको फिर चले जाना है सिस्टम सेटअप पर, आपको जाना है सॉफ्टवेयर अपग्रेड पर। इसके बाद दोस्तों आपको ऑल में आ जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ स्टार्ट में ओके बटन प्रेस कर देना है। इसके बाद आपको इसी पोजीशन में ये जो wire है, जैसे दोस्तों अभी ये लगा हुआ है, अब आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने wire लगा के रखा है तो हमारा सॉफ्टवेयर अपग्रेड नहीं हो रहा है। तो दोस्तों आपको इसे पहले से ही लगा के नहीं रखना है, आपको इसे निकाल के रखना है। इसके बाद दोस्तों आपको इसे इस प्रकार से लगा देना है और आप देखेंगे कि आपको जो डाटा है तो ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों जैसे हमने wire इसे लगाया तो आपका जो डाटा है ट्रांसफ़र होना शुरू हो चुका है। अब दोस्तों आप इस वीडियो को देखकर फेक नहीं बोलेंगे, क्योंकि दोस्तों यह वीडियो जो है हंड्रेड परसेंट रियल है। आप इस प्रकार से चाहें तो किसी भी moderbord का जो बड़ी आईसी वाला moderbord है उसका दोस्तों Logo किसी भी मद-, किसी भी बड़ी आईसी वाले moderbord पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस प्रकार से पूरा का पूरा इसका जो डाटा है दोस्तों आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद। और दोस्तों इसमें फ़ायदा क्या है, अगर आप एक मैकेनिक हैं तो दोस्तों आजकल मार्केट में आप जानते हैं कि टाटा स्काई एयरटेल के नाम से भी Logo आता है। आप दोस्तों Logo लगाकर और अच्छा खासा दोस्तों पैसा जो है कमा सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि 97, 98%, 100% हमारा ये डाटा जो है ट्रांसफ़र हो चुका है और दोस्तों अपग्रेड हमारा सक्सेसफुल हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हमें क्या होना है दोस्तों, अब हमें मेनू बटन दबा के एग्जिट हो जाना है। अब दोस्तों आपका ये जो डाटा है ट्रांसफ़र हो चुका है और आप देख सकते हैं कि स्टार स्पोर्ट पाँच नंबर पर दोस्तों इस पर आपका फीड है। और अब दोस्तों मैं आपको इसे भी ऑन करके दिखा देता हूं कि हमारा क्या डाटा ट्रांसफ़र हुआ। तो दोस्तों हम इसे निकाल लेते हैं और इसे हम इस पर लगा देते हैं।
दोस्तों, मैंने वीडियो किसी प्रकार से कट नहीं किया हुआ है, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। अब देखिएगा दोस्तों, इसमें जब हम ऑन करेंगे तो कोनिक का Logo भी आना चाहिए और जो स्टार स्पोर्ट का चैनल जो इस पर फीड है पहले से ही दोस्तों, वह आपको Logo इस पर दिखेगा। अब दोस्तों, मैंने इसे ऑन कर दिया है और दोस्तों, अब यह देख सकते हैं कोनिक का Logo भी आ चुका है और आप देख सकते हैं दोस्तों कि पाँच नंबर पर स्टार स्पोर्ट फ़र्स्ट इस पर भी दोस्तों आ चुका है। मतलब दोस्तों, पूरा का पूरा डाटा जो है इस नए वाले moderbord पर हमारा ट्रांसफ़र हो चुका है, जो कि दोस्तों इस moderbord से हमने ट्रांसफ़र किया है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। दोस्तों नमस्कार।